नमस्कार, आप सभी का स्वागत है TNP NEWS में। मैं हूं आपके साथ निधि उपाध्याय। जम्मू कश्मीर के बारामूला जिले में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ हुई। सोपोर इलाके में हुई इस मुठभेड़ में लश्कर तैयबा का एक आतंकवादी मारा गया। मारे गए आतंकी की पहचान लाहौर निवासी पाकिस्तान के लाहौर निवासी हंजला के रूप में हुई है। कश्मीर रेंज के आईजी ने ट्वीट कर बताया कि मारे गए आतंकी से बरामद दस्तावेजों के मुताबिक उसकी पहचान पाकिस्तान के लाहौर निवासी हंजल्ला के रूप में हुई है। उसके पास से एक एके राइफल, गोला बारूद के साथ पांच मैगजीन बरामद की गई है। उसके बारे में और जानकारी जुटाई जा रही है। दिल्ली में अब हॉर्न बजाना भी आपकी जेब पर भारी पड़ सकता है और इसके लिए मोटर वाहन एक्ट में किए गए प्रावधान के तहत आप पर बारह हजार रुपए तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। मोटरसाइकिल, कार या कोई भी अन्य वाहन अगर प्रेशर हॉर्न का इस्तेमाल करता है तो मोटर वाहन एक्ट के तहत उस पर जुर्माना लगाया जा सकता है। वहीं अगर आपने यह हॉर्न प्रतिबंधित या साइलेंस जोन में बजाया तो दो हजार रुपए का जुर्माना आप पर ठोका जा सकता है। इसलिए इतने भारी जुर्माने से बचने के लिए समझदारी के साथ हॉर्न का इस्तेमाल करें। दिल्ली में एक बार फिर आग की घटना सामने आई है। इंद्रलोक कॉलोनी के शहजादा बाग इलाके में एक पांच मंजिल गत्ता फैक्ट्री में भयंकर आग लग गई। मौके पर मौजूद दमकल की 10 गाड़ियां आग बुझाने का प्रयास कर रही हैं। बता दें कि संक्रमित गलियां होने की वजह से फायर ब्रिगेड की टीम को आग बुझाने के लिए कड़ी मशक्कत करनी पड़ रही है और अभी तक किसी के हताहत होने की खबर नहीं है। आईपीएल 2022 का समापन हार्दिक पांड्या की टीम गुजरात टाइटंस की जीत के साथ हुआ। वहीं एक और नई टीम लखनऊ सुपर जायंट्स के प्लेऑफ का सफर तय करके प्रवेश टॉप फोर में किया गया है, लेकिन फाइनल तक नहीं पहुंच सकी। बता दें कि टीम के लगातार प्रदर्शन में एक कमी साफ नजर आ रही थी। इसके बाद अब गौतम गंभीर ने और बाकी मैनेजमेंट इस मिडिल ऑर्डर की कमी को दूर करने के लिए अगले सीजन के लिए कठिन निर्णय करते हुए इन तीन खिलाड़ियों को रिलीज कर सकते हैं। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए TNP NEWS. नमस्कार।